हे फ्रेंड्स, देखिए जब भी हम कभी किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो हम चाहते हैं कि हमें एक ऐसा स्टॉक मिले जो मल्टी बैगर रिटर्न देता हुआ हमें दिखाई दे। हम सब इन्वेस्टर्स जो भी हैं सब multibagger रिटर्न ही चाहते हैं किसी भी स्टॉक से। तो ये जो कंपनी है इसको हम देखेंगे देखिए आज, क्योंकि ये कंपनी बहुत ही मल्टी बैगर रिटर्न दे रही है हमें। अगर देखिए इसका हम पाँच दिन का चार्ट देखें तो पाँच दिन में आप देखेंगे बहुत छोटे से रिटर्न है zero point zero nine percent के, लेकिन इसी को अगर हम छः महीने में देखें तो पैंतीस परसेंट के रिटर्न है। और इसी को देखिए अगर हम मैक्सिमम कर लेते हैं तो आप देखेंगे उनतीस हज़ार छः सौ सैंतालीस परसेंट के रिटर्न, बहुत ही बड़े रिटर्न है। तीस गुना अपना पैसा कर दिया है इस इन्वेस्टर का इसने। और सिर्फ उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह को ये लिस्ट हुई थी तीन रुपये अठहत्तर पैसे पे, और सिर्फ सात सालों में तीस गुना से ज़्यादा इसने अपने इन्वेस्टर्स का पैसा कर दिया है। तो बहुत शानदार ये कंपनी रिजल्ट रिटर्न दे रही है। कौन सी ये कंपनी है, क्या कामकाज करती है, सब देखेंगे। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। अगर देखिए इसके अगर हम जो फंडामेंटल्स हैं उसकी बात करें तो वो भी बहुत शानदार हैं। तो पहले देखते हैं देखिए प्रॉफिट ग्रोथ। तो प्रॉफिट ग्रोथ जो बढ़ी है वो पिछले पाँच सालों में पैंतीस परसेंट से बढ़ी है, तीन सालों में छब्बीस परसेंट से और इस साल चौंतीस परसेंट से। और सेल्स ग्रोथ भी देखें तो पाँच सालों में उन्नीस परसेंट से, दस सालों में नौ परसेंट, तीन सालों में बारह परसेंट और इस साल सैंतालीस परसेंट से। और स्टॉक का सी ए जी आर देखें तो देखिए चौरानवे परसेंट, तीन सालों में निन्यानवे परसेंट और इस साल एक सौ सत्तासी परसेंट। तो बहुत तगड़ा सी ए जी आर हमें इस शेयर में देखने को मिल रहा है। सबसे बड़ी बात है कि कंपनी के पास रिजर्व तो हैं इकसठ करोड़ के, लेकिन कर्जा है ना के बराबर, सिर्फ चार करोड़ का। ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री ये कंपनी होने वाली है। अगर देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न हम इसका देखें तो बहुत अच्छा दिखाई देता है, जो कभी छियालीस परसेंट हुआ करता था, धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते तिरपन पॉइंट नाइन परसेंट मतलब लगभग चौवन परसेंट पहुंच गया है। और डी I I भी जो नील हुआ करते थे वो zero point three six percent हो गए हैं, मतलब अब डी I I भी इसमें खरीदारी कर रहे हैं और पब्लिक के पास रह गया है सिर्फ पौने छियालीस परसेंट का। तो बहुत ज़्यादा स्टेक पब्लिक के पास अब रहा नहीं है और हमेशा ये कम होता रहेगा। इसके प्रोज और कॉन्ज देखें तो देखिए कॉन्ज में सिर्फ ये लिखा है कि कंपनी प्रॉफिट सॉरी प्रॉफिट कर रही है हर बार, लेकिन डिविडेंड नहीं देती है। तो कोई ये देखिए कॉन्ज नहीं होता है, नहीं दे रही कोई बात नहीं, लेकिन प्रोज देखिए इसके ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, गुड क्वार्टर की संभावना है और पाँच साल का जो सी ए जी आर बनाया हुआ है वो बनाया हुआ है लगभग लगभग पैंतीस परसेंट का। तो बहुत शानदार एक सी ए जी आर कंपनी ने बनाया हुआ है अभी तक। ये प्रॉफिट ग्रोथ का सी ए जी आर है, तो हर पाँच साल मतलब पिछले पाँच सालों से पैंतीस परसेंट के आसपास की प्रॉफिट ग्रोथ कर रही है कंपनी। सिर्फ और सिर्फ तीन सौ इक्यावन करोड़ की छोटा सा मार्केट कैप है इसका और आर ओ ई और आर ओ सी शानदार हैं। डिविडेंड देती नहीं है कंपनी, फेस वैल्यू दस की है तो स्प्लिट भी देखने को मिल सकता है। बुक वैल्यू दो सौ दो की और पी है छब्बीस का, तो पी भी बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, बहुत शानदार बहुत अच्छे पी पर कंपनी इस समय ट्रेड कर रही है। और ये जो कंपनी है हमारी, ये 1990 से कामकाज करते हुए हमें दिखती है और सिलेंडर जो होते हैं, सिलेंड्रिकल रोलर, वो बनाती है ये, बैरिंग बनाती है, टैपर बैरिंग बनाती है। हैवी जितनी भी गाड़ियाँ होती हैं उसके ट्रक्स वगैरह के, क्रेन्स वगैरह के, तो जो बड़े-बड़े वाहन होते हैं इनके ये बैरिंग्स वगैरह बनाती है, पार्ट्स वगैरह बनाती है उसके। और अगर इसका हम रेवेन्यू देखें तो डोमेस्टिक से आता है 35% और एक्सपोर्ट भी कंपनी करती है, जहाँ से इसे 65% का रेवेन्यू जनरेट होता है। तो बहुत शानदार जो इसका रेवेन्यू है वो मिलता है इसको, क्योंकि एक्सपोर्ट से भी कमाती है कंपनी। और कंपनी राजकोट में है, गुजरात में स्टेबल है ये। ट्रांसपोर्ट से भी कंपनी कामकाज करते हुए दिखाई देती है। हर सेक्टर में अच्छा कर रही है, जो भी सेक्टर इसका है। कंपनी का नाम है Galaxy bearing, ग्यारह सौ पाँच रुपये का इसका करंट प्राइस है। दोस्तों आप अगर इन्वेस्टमेंट इसमें करना चाहते हैं तो मेरी कोई सलाह नहीं है, अपने एनालिसिस जरूर कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।